नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको कुछ लास्ट वीडियो से मैं लघु पाराशरी के बारे में बता रहा हूं कि लघु पाराशरी कितनी इंपॉर्टेंट है और ज्योतिष का सार उसके अंदर दिया हो, और अगर लघु पाराशरी को ही आप पढ़ लेते हैं, सीख से समझ लेते हैं, तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं। आज हम पढ़ेंगे ज्योतिष का लघु पाराशरी का बारहवां श्लोक। ग्यारह श्लोक हमारे अब तक कंप्लीट हो चुके हैं। बारहवें श्लोक में लेखक ने क्या बोला है, वो क्या कहना चाहते हैं लघु पाराशरी में, उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। बारहवां श्लोक दिया हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ। बारहवां श्लोक दिया है मंगल के बारे में। उसमें लिखा है, मंगल का एक एग्जाम्पल दिया है, बाकी वो बाकी ग्रहों के लिए भी है। आप मंगल से ये समझिए कि ये एक इंडिकेटिव है, एक एग्जाम्पल दिया है, बाकी दूसरे ग्रहों के लिए भी ये लागू है। उसमें कहते हैं, कुजस्य कर्म नेतृत्व प्रयुक्ता शुभकारिता त्रिकोण स्यापि नेतृत्वे न कर्मेश त्वय मात्रता। वो ये कहते हैं कि मंगल कर्म नेतृत्व करे, कर्म भाव का नेतृत्व करना वाला, अगर मंगल दसवें भाव का स्वामी हो तो केवल उसी से उसमें शुभकारिता नहीं आती। ये कहना चाहता है लेखक लघु पाराशरी में कि मंगल अगर दसवें भाव का स्वामी हो तो उसमें केवल उसके स्वामी होने की वजह से शुभकारिता नहीं आती। त्रिकोण स्यापि नेतृत्वे न कर्मेश्त्वय मात्र, त्रिकोण का स्वामी भी हो अगर वो, तब उसमें शुभता आती है। खाली केंद्र का स्वामी या कर्म भाव का स्वामी हो तो उससे शुभता नहीं आती। ये बात ये बोलने चाह रहे हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है, ध्यान रखिए, क्योंकि केंद्र के स्वामी जो है वो तटस्थ होते, ये आपको पीछे श्लोक के अंदर पढ़ाया भी है, उसमें दिया भी था। तो यही हम बात कर रहे हैं, तो इसलिए उन्होंने मंगल के रूप में एग्जाम्पल दिया है। तो बाकी आप, आप दूसरे ग्रह के लिए भी लगा सकते हैं कि केवल केंद्र का स्वामी होने से ही उसमें शुभता नहीं आती, उसके लिए उसको त्रिकोण का स्वामी भी होना अति आवश्यक। या हम यूं कहें कि केंद्र का स्वामी हो और लगन का मित्र हो तो वो ग्रह अच्छा होता है कुंडली के लिए। लगन का मित्र वही होगा जो त्रिकोण का स्वामी होगा, क्योंकि त्रिकोण के स्वामी लगन के मित्र होते हैं। तो ये बिल्कुल सिंपल है, किस तरीके से भी आज बात को बोले। तो ये मैंने आपको बता दिया कि दसवें भाव के स्वामी जो केंद्र के स्वामी हैं वो तटस्थ परिणाम देते हैं, और मंगल की सहायता से उन्होंने बताने की कोशिश की है लेखक ने इसके अंदर, और ये कहा है कि अगर वो त्रिकोण भाव का स्वामी भी हो तो उसके रिजल्ट्स आपको हमेशा अच्छे मिले। अब जैसे इस कुंडली में उदाहरण देखिए, ये एक कुंडली है कर्क लगन। कर्क लगन में मंगल जो है वो दसवें भाव का स्वामी भी है और पांचवें भाव का स्वामी। अब यहाँ पे आप देखिए, दसवें भाव का स्वामी होने से वो तटस्थ हुआ, नॉर्म न्यूट्रल हुआ, लेकिन पांचवें भाव का स्वामी यानी पांचवा भाव त्रिकोण भाव है, तो इसका स्वामी होने से वो शुभ हुआ। और दूसरी चीज ये कि वो लगन का मित्र भी है। लग्नेश कौन बनता है? चंद्रमा, मंगल चंद्रमा। तो कहने का मतलब कि केवल दशम भाव का स्वामी होने से कोई भी ग्रह शुभ नहीं बन जाता जब तक कि वो त्रिकोण का स्वामी भी ना हो। तो ये हम लोगों को ध्यान में रखना। तो अब हम इसमें एग्जाम्पल देना चाहते हैं, जैसे कर्क लगन का ही हम बताते हैं। कर्क लगन ही कुंडली है, ये किसी जातक की कुंडली है। इनकी 1977 से 1984 तक सात साल के लिए मंगल की दशा। तो उस वक्त जातक की उम्र 10 वर्ष से 17 वर्ष हुई, जो उम्र थी उसकी 1967 की पैदाइश थी। तो 10 से 17 साल की उम्र के बीच में बच्चा पढ़ाई करता है, एकेडमिक एजुकेशन, एकेडमिक क्वालिफिकेशन उसकी होती है जो चौथे भाव से देखी जाती है। मंगल इस कुंडली में दसवें भाव का स्वामी है और पांचवें भाव का स्वामी होकर केंद्र में, तो त्रिकोण का स्वामी भी मंगल है, तो शुभ हुआ और केंद्र में वो बैठा है, उसकी पोजीशन बहुत अच्छी है, तो चौथे भाव के रिजल्ट देगा। यानी इस समय, इस दौरान उस बच्चे की एकेडमिक एजुकेशन बहुत अच्छे रूप से संपन्न हुई। तो ये ध्यान देने वाली, क्योंकि मंगल इसमें शुभ ग्रह है और शुभ ग्रह के साथ साथ उसकी पोजीशन भी अच्छी है। अगर शुभ ग्रह हो और पोजीशन उसकी ठीक ना हो, छह आठ बारह में चला जाए तो उससे भी नुकसान, तो वो भी ध्यान रखना है। तो एक तो शुभ ग्रह था मंगल इसके अंदर, क्योंकि मंगल एक केंद्र, केंद्र त्रिकोण का स्वामी है, और दूसरा उसके ऊपर से वो तात्कालिक रूप से शुभ ग्रह था और दूसरा उसके ऊपर से केंद्र में बैठा। इसी प्रकार से हम लोग लेते हैं कुंभ लगन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कुंडली है। कुंभ लगन में मंगल अगर आप देखें तो वो दसवें भाव का स्वामी, बिल्कुल ठीक है, साथ में उसको तीसरा भाव मिला। तीसरा भाव अच्छा भाव नहीं होता, अशुभ भाव कहलाता है। तीन छह आठ बारह बोलते भी हैं, आल्दो पराक्रम का भाव है, लेकिन वो भाव शुभ भाव में नहीं आता। तो इसलिए एक भाव अशुभ मिला, एक भाव न्यूट्रल मिला, तटस्थ मिला। तो अशुभ प्लस न्यूट्रल तो अशुभ ही रहेगा। अशुभ में न्यूट्रल जोड़ोगे तो उसका रिजल्ट अशुभ ही मिलेगा आपको। तो इसलिए मंगल का एग्जाम्पल इस केस में, बेसिकली इस कुंडली में मंगल आपका शुभ नहीं है। इस कुंडली में मंगल इसके अंदर आपको शुभ फल नहीं देगा, मंगल की दशा है जैसे, क्योंकि कुंभ लगन में दसवें भाव में मंगल की वृश्चिक राशि है और तीसरे घर में मंगल की मेष राशि, तो दशमेश होने के कारण वो शुभ है, होने के कारण न्यूट्रल है, और तृतीयेश होने के कारण वो अशुभ है। इस स्थिति में वो अशुभ। तो अब अगर हम बारह के बारह लगनों में देखें कि भाई कैसे ग्रह बैठते हैं, अब जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं मेष लगन। मेष लगन में शनि जो है वो दसवें भाव का स्वामी है, उसके बाद उसके पास त्रिकोण का राशि नहीं है, ग्यारहवां भाव है, ग्यारहवां भाव तो त्रिष्टाय भाव कहलाता है, वो भी कहने को अशुभ भाव होता है। आल्दो आज के जमाने में, कलयुग के जमाने में वृद्धि का भाव तो अच्छा भाव कहलाता है, लाभ का भाव, लेकिन उसको शुरू से ही पाराशर होरा शास्त्र में अशुभ भाव के नाम से ही संज्ञा दी, छठे भाव। तो उस केस में शनि इस कुंडली के लिए इतना अच्छा नहीं। तो ये किसी भी ग्रह के लिए देख सकते हैं आप, ऐसा नहीं खाली शनि के लिए या मंगल के लिए। अब जैसे आपको मैं बताऊं, कैंस कर्क लगन तो हमने देख लिया, कुंभ लगन का भी हमने देख लिया। जैसे सिंह लगन है, सिंह लगन में शुक्र दसवें भाव का स्वामी है, और कहाँ का स्वामी होता है ये आपको देखना पड़ेगा कि दो नंबर राशि उसकी कहाँ पे आ, वो भी आपको देखना पड़ेगा। तो अगर त्रिकोण में आती है तो सिंह लगन में शुक्र जो है वो आपके लिए अच्छा हो गया, अच्छे परिणाम देगा। अगर त्रिकोण में नहीं आती है तो उतने अच्छे परिणाम नहीं दे पाएगा, क्योंकि वो केंद्र का स्वामी, तो केंद्र के स्वामी होने से ग्रह तटस्थ हो जाते हैं। अगर उसके साथ साथ उनपे त्रिकोण की राशि भी हो तो बहुत अच्छा होता है। आप जैसे कैप्रिकॉन का देख, ये आपका मकर लगन, मकर लगन में शुक्र दसवें भाव का स्वामी और साथ में पांचवें भाव का स्वामी भी है, यानी उसके पास दो भाव हैं, दसवां भाव और पांचवां भाव। दसवां भाव तटस्थ हुआ, पांचवा भाव त्रिकोण का भाव हुआ, तो तटस्थ प्लस शुभ शुभ हुआ, यानी यहाँ पे मकर लगन में शुक्र जो है वो शुभ बन जाए, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए आपको ये भी देखना है कि अगर कोई ग्रह केंद्र का स्वामी है तो उसकी दूसरी राशि का, अगर दूसरी राशि उसकी आपके त्रिकोण में है तो बहुत अच्छा है, वो शुभ परिणाम देगा आपको अपनी आने वाली दशा में। जिस भाव में बैठा है, जिस भाव को देख रहा है, जिस भाव का स्वामी है, जिस भाव का कारक है, कालपुरुषी कुंडली में जिन भावों का स्वामी है वो सारे फल वो आपको देगा। और अगर वो ऐसा नहीं है, साथ में त्रिकोण का स्वामी नहीं है, किसी अशुभ भाव का स्वामी है केंद्र का स्वामी होने के साथ साथ, तो वो अच्छे फल आपको कुंडली में नहीं। तो आज का ये बारहवां श्लोक था। तेरहवें श्लोक में हम राहु केतु के बारे में पढ़ेंगे, तब तक के लिए इंतजार कीजिए। और इसके अलावा मैं एक सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग astrology, advance astrology class start करने जा रहे हैं जून से, तो आप में से जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।